नमस्कार दोस्तो Miracles of Krishna चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त तनु कातियानी गुपता फ्रेंट्स आज का टॉपिक बहुत अच्छा सा है और कन्फ्यूजन दूर करने वाला है बट फ्रेंट्स प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूले और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपको पसंद आती है तो फ्रेंट्स आज का टॉपिक है कि डिफ्रेंट्स क्या है क्लीम और ओम क्लीम कृष्णायनमा में अभी कुछ कमेंट्स आयते मेरे पास और उन लोगों को बहुत कंफ्यूजन भी था और मेल भी आयती कि इस पर आप बताईए कि क्लीम और ओम क्लीम कृष्णायनमा अगर हम चैन्ट करते हैं या उन दोनों को चैन्ट करना है क्या डिफ्रेंट्स है तो फ्रेंट्स इसमें कोई इतना डाउट वाली बात नहीं है बहुत सिंपल है अगर आप ओम क्लीम कृष्णायनमा चैन्ट करते हैं तो वो सारे जो आपकी जो चैन्टिंग है वो सारी अर्पन किस को होईगी क्रिशन भगवान कोईगी वो सारी और वाइबरेशन क्रिशन भगवान तक आपकी पहुंचेगी और आप खुद कर पायेंगी खुद को क्रिशन भगवान से और अगर आप Only clean change करते हैं आपको काली मा से connect करेंगी. काम देव भगवां को सोच कर रहे हो तोṣec अगर अगर आगर आप उसको करते हो तोसोने उसमें किरीजन बगवां का नाम भी आ रहा है. तो कलीम के साथ किरीजन बगवां को भी आप अट्रेक्ट कर रहे हो तो वो आपकी सारी की सारी vibrations वहां तर कोचेंगे आप खुद को connect करोगे टोटल आपको जो पूरा हो रहा है वो ही हो जाएगा राधा कृष्णा वाला अब मैं अपने बारे में बता देती हूँ जब मैंने क्लीम चेंट करना स्टाट किया था तो मैंने कृष्ण भगवान को ध्यान में रखके किया था और फिर उसके बाद मैंने ओम क्लीम कृष्णा एनमा चेंट किया है और मैं करती हूँ फ्रेंट्स एक बात और कहूंगी और अगर आप किसी भी भगवान को ध्यान में रखके नहीं करना चाहते क्लीम चैन्ट तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप only clean chant कीजे तो कृष्ण भगवान, काली मा, कामदेव भगवान तीनों की blessings आपको मिलेंगी डाउट्स मत लीजे, डाउट्स से मन मत जोड़िये डाउट्स से खुद को मत जोड़िये उसको तो बिल्कुल अलग हटा दीजे बगवान से कनेक्ट होईए क्लीम से कनेक्ट होईए ओम क्लीम कृष्ण आयर नमा को सोचे ओके फ्रेंट्स तो आज के लिए तना ही और जिनके ये माइंड में कोशन ता आये होब मैं उनको क्लीर कर पाई हूँ और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजेगा इस्टे हेल्दी एंड से सेफ ओके फ्रेंट्स मिलती हूँ नेक्स वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ बाबाई